विष्णु प्रभाकर।
अ, <sighs> सभी को नमस्कार मेरा।
हाँ विश, विश, ओ विष्णु भाई, ये बड़े प्यारे भाई हैं हमारे, सनातनी भाई, बहुत अच्छे भाई। विष्णु भाई Welcome.
जी।
अ, मेरा दो क्वेश्चन था मुफ्ती साहब आपसे।
जी।
अ, एक क्वेश्चन तो मैं किसी और के बिहाफ़ से पूछना चाह रहा हूँ आपसे। म- मेरी जानकारी मेरी मामलात उस नहीं है, तो मैं थोड़ा-सा जानकारी चाह रहा था आपसे।
हम्म।
मेरे बगल में अ जी, जी, इससे पहले एक बार हमारी आपकी बात हो चुकी है।
मेरी शायद आपसे बात हो चुकी है इससे पहले। हाँ।
मेरे पड़ोस में अ, दो दिन पहले का एक वाक़या है।
हुँ।
अ, आप ही की बिरादरी की एक महिला हैं। तो वो अ, उनकी निकाह हुई थी आज से करीब 7-8 साल पहले।
हुँ।
तो अ, वो किसी कारण से अ, वो जो है अपने हसबैंड से अ, मतलब जो क्या बोलते हैं डाइवोर्स को क्या बोलते हैं?
<clears throat> तलाक।
अ, नहीं वो महिलाएँ जो लेती हैं क्या बोलते हैं उनको?
खुला खुला।
खुला, वो खुला लेना चाह रही थीं।
हुँ। हुँ।
तो उस समय जो हक़-ए-मेहर की रकम अ, तय थी वो लगभग 1 लाख रुपए तय थी।
ठीक।
और अभी वो जो है अ, इंडिया छोड़ के बाहर जा चुके हैं और वहाँ पे उन्होंने दूसरी शादी कर रखी है।
हुँ।
और करीब 4-5 साल से उनका आना भी नहीं हो रहा है यहाँ पे।
ठीक।
तो उन्होंने फ़ोन पे जो है वो कहा कि ठीक है, आप नहीं आना चाहते हैं और मतलब वो तो आप मुझे खुला दे दीजिए।
हुँ।
तो उनकी वहाँ से डिमांड आई है कि 1 लाख रुपए जो हक़-ए-मेहर की रकम थी उसका 4 गुना आप मुझे दें तो मैं आपको जो है खुला दूँगा।
हुँ।
अदरवाइज़ मैं आपको तलाक नहीं दूँगा। तो जहाँ तक मेरी मा- अ, मालूमात थी कि अ, इस्लाम में ये शायद हुकूक हैं औरतों के कि वो जब चाहे वो खुला ले सकती हैं अगर कोई इस इस तरह की हो तो। तो एक्चुअल में क्या कंडीशन होती है मुफ्ती साहब मुझे थोड़ा-सा बता दें क्योंकि मुझे जानकारी नहीं है।
हुँ। देखें सेपरेशन के 3 तरीके हैं। पहला तरीका है तलाक का, जो कि हसबैंड कभी भी एक्सरसाइज़ कर सकता है। दूसरा तरीका है खुला का। खुला में दोनों तरफ दोनों पार्टी की रज़ामंदी कंसेंट ज़रूरी होता है।
जी।
यानी अगर हसबैंड ये कहता है कि हाँ, मैं खुला दूँगा और वाइफ माँगती है तो तभी खुला होगा। अगर हसबैंड किसी भी वजह से इनकार कर दे तो खुला नहीं हो सकता। तीसरी जो चीज़ है वो है फ़स्ख, उस इसको आप अंग्रेज़ी में बोलते हैं नलिफिकेशन ऑफ मैरिज। ये जो नलिफिकेशन ऑफ मैरिज होता है ये एक समझ लें कि स्कॉलर्स हो या जो कम्युनिटी के बड़े हों उनकी काउंसिल के सामने ये नलिफिकेशन ऑफ मैरिज होता है। मिसाल के तौर पर अगर इन खातून के जो शौहर हैं, जो 5-6 साल से नहीं आए हैं और उन्होंने उस इस खातून की हुकूक की खिलाफ वर्ज़ी की हुई है, उसके हुकूक अदा नहीं कर रहे हैं, तो वो उस काउंसिल के पास जा सकती हैं और हमारे यहाँ मुस्लिम समाज में तकरीबन हर शहर के अंदर इस तरह की काउंसिल्स बनी हुई हैं। वहाँ जाएँ, अपना केस रखें और ये कहें कि भई मेरा शौहर जो है मेरे हुकूक इतने साल से अदा नहीं कर रहा है। अगर शौहर तैयार नहीं होता है हुकूक अदा करने पर तो वो जो काउंसिल है वो नलिफ- वो इस मैरिज को नलिफाई कर देगी और औरत आज़ाद है फिर कहीं और इद्दत के बाद निकाह करे।
नहीं, नहीं अ, जो उ
अ, ठीक हो गया। विष्णु भाई, विष्णु भाई मेरा भी एक सवाल है, इससे बड़ा है कि आप आगे बढ़े। विष्णु भाई मुझे भी एक मेरा दोस्त है, विष्णु, विष्णु, विष्णु भाई, विष्णु भाई, विष्णु भाई एक minute, sorry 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 interrupt कर रहा हूँ।
मैं उनको क्या मैं उनको क्या बोलूँ मतलब अ, 1 minute sir, Anil भाई 1 minute 1 minute 1 minute एक
मेरा भी एक दोस्त है, मैं आप आए हैं तो मैं चाहता हूँ आप ज्ञानी हैं तो मैं आपसे सवाल, मेरा एक दोस्त है मिडल ईस्ट के अंदर, हिंदू है वो, जात से ब्राह्मण है, जात से ब्राह्मण है और हिंदू है वो, बड़ा कट्टर सनातनी भाई है हमारा, मंदिर भी जाता है और शास्त्रों का फॉलो भी करता है।
नहीं आप प्लीज़। हुँ।
तो इंडिया की एक उसकी वाइफ से भी जाहिर बात है वो केस आया सामने, तो उसकी वाइफ जो है वो बड़ी परेशान थी कि ये पाँच छह साल हो गए हैं इंडिया नहीं आ रहे और जो है ना मैं फंस गई हूँ, अकेली हूँ, मुश्किल पड़ रही है। तो मैंने उसको कहा, मैंने उनकी जो भाभी थी ऑब्वियसली वो हिंदू जो भाई हैं उनकी वाइफ थी, तो मैंने उनको कहा आप डिवोर्स ले लें।
कहाँ से कहाँ बात चले गए।
विष्णु भाई वो सुन लेना जरा, आपका भी केस था मेरा भी केस आ गया ना जी। तो मैंने कहा आप डिवोर्स ले लें, तो वो आगे से बोली कि ये सनातनी कहता है जी हमारे धर्म के अंदर तो डिवोर्स की कोई ऑप्शन ही नहीं है। और मैंने कहा कि जी वो प्रॉपर्टी का मामला तो कहते हैं मनुस्मृति में लिखा है प्रॉपर्टी वॉपर्टी भी कोई नहीं है औरत की, उसको चाहिए कि जब तक जीवित रहे बाप के अंडर रहे, और बाप मर जाए तो पति के अंडर आ जाए, पति मर जाए तो बेटे के अंडर आ जाए, उसकी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। तो मैं बड़ा परेशान हूं, मैं चाहता हूं ये मसला भी आपसे हल करवाया जाए, इस बारे में क्या कहते हैं आप? जी।
Hindu Marriage Act 1956 कहता है
नहीं नहीं नहीं, सनातन धर्म, सनातन धर्म ना जी, सनातन धर्म।
अगर आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा तो आप उसका आंसर ले लें प्लीज़।
जी। नहीं, मैं सनातन धर्म से उत्तर चाहता हूं, आप नया नया उत्तर ना ना दीजिए। जी।
आपके प्रश्न के आप देखिए जो प्रश्नकर्ता होते हैं वो 2 तरह के होते हैं। एक वो जो वास्तव में जानकारी चाहते हैं, एक वो जिनका होता है।
अरे नहीं नहीं, मैं नहीं नहीं, मैं सनातन से, मैं सनातन से जानकारी चाहता हूँ विष्णु भाई।
आप नहीं, नहीं प्लीज़। अभी मैं मुफ्ती साहब से वो था प्लीज़ आप मेरा क्वेश्चन पूरा हो नहीं सर प्लीज़ मुझे आपसे बात नहीं करनी है और वो
नहीं नहीं, मुझसे, मुझे मुझसे बात कोई करता क्यों नहीं, मुझे तो ये नहीं समझ आ रही। भाई मेरा वो आपका केस था, मेरा भी तो सवाल था ना जी।
सर आप सीधे बाइक हिंदुस्तान में हिंदू विवाह अधिनियम चलता है सर, आप किसी भी कोर्ट में जाएँ आपको डाइवोर्स मिल जाएगा, मसला क्या है?
और नहीं, वो कहता है मैं ब्राह्मण, वो कहता है मैं ब्राह्मण जाति का हूं, मैं शास्त्रों को मानता हूं, मनुस्मृति में कोई भी नहीं है ना, वेदों में अधिकार दिया है।
ब्रा ब्राह्मण को भी मानते हैं। ब्राह्मण ने ब्राह्मण सारे ब्राह्मणों के ऊपर अ अ, क्या बोलते हैं ये भारतीय विवाह अधिनियम 1956 चलता है।
ओहो नहीं
सारे
तो चले आप
ना
ब्राह्मणों को
ये मान रहे हैं
जी।
मानते हैं।
प्रभाकर जी, आप ये मान रहे हैं कि आप लोगों ने सनातन धर्म को,
सारे ब्राह्मण मानते हैं, उनको डाइवोर्स बिल्कुल मिल सकता है, कोई मसला ही नहीं है।
आपने ये मान लिया कि सनातन धर्म में रिफॉर्म हो गया Hindu Marriage Act के जरिए?
अ, मुफ्ती साहब क्वेश्चन अ, आमिर भाई ने कहाँ से कहाँ लेके गए वो अ, मैं फ़ोन करने की उनकी आदत रही है।
नहीं, मैं, मैंने जो, मैंने चलिए मैं तो बहुत दूर नहीं लेकर गया, मैं तो आप ही की बात पर थोड़ा सा इजाफा करना चाह रहा था।
अच्छा मैं अ, मुफ्ती साहब एक
आप ये मानकर चल रहे हैं ना कि Hindu Marriage Act ने सनातन धर्म में रिफॉर्म कर दिया, ये बात सही है ना?
अ, मैं वो जो क्वेश्चन बीच में छूट गया था मैं उसको पूरा कर लूँ। आपसे अगर
इसका जवाब नहीं, इसका जवाब नहीं देना चाहेंगे आप, चलें ठीक है।
नहीं दूँगा अभी अभी दूँगा सर, अभी दूँगा।
नहीं।
मैं ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं जिसका जवाब मैं नहीं देना चाहूँ।
अच्छा।
सर सर मैं अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं थोड़ा-सा जानना चाहूँगा इसके बारे में।
अच्छा अगर अ, वो महिला अगर आपसे ताल्लुक करना चाहे मुफ्ती साहब तो
एक मिनट, एक मिनट, विष्णु भाई, कैसर भाई बात करना
सर
आप कैसे आप है?
चाह रहे हैं, कैसर भाई, कैसर भाई बात करना चाह रहे हैं, विष्णु भाई
हाँ।
नहीं, नहीं, मेरी
जी।
जी।
बात मुफ्ती साहब से हो रही थी। मुफ्ती साहब अगर वो
नहीं,
नहीं नहीं, वो कैसर भाई,
इसके
विष्णु
ओहो
रुक जाइए।
साहब।
अगर आपको
देखें देखें विष्णु भाई, विष्णु भाई, कैसर भाई हमारे रिस्पेक्टेड गेस्ट हैं, तो बल्कि समझ लीजिए कि ये स्ट्रीम उन्हीं की है, तो वो वैसे भी बहुत कम बोल रहे हैं, तो प्लीज उनको बोलने दीजिए। जी कैसर भाई।
Thank you जी, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका।
sir मेरा क्वेश्चन पूरा हो जाए।
अगर वो महिला आपसे
अब मैं अभी आपका
सर मैं आप
बात करना चाहे,
क्वेश्चन लूंगा,
ज़रूर
तो वो कैसे संभव आप मुझे
आपसे ही बात होगी।
उनको उनको डर, उनको डर ये उनको डर ये है कि ये प्रश्न भी मेरे से आ जाना है।
इसका बता
जी कैसर भाई आप बोले जी।
मैं विष्णु साहब ये टॉपिक चूँकि खुला है तो मैं अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए जानना चाहता हूँ आपसे कि कल कोई मुझसे भी तो बात पूछ सकता है ना ये, कि आपने कौन-सा एक्ट बताया है इ इंडियन को अ, अपना Legislation?
Hindu marriage act.
Hindu marriage act.
Hindu marriage act है Sir, Hindu marriage act के अंतर्गत आप डाइवोर्स ले सकते हैं, सिंपल सा प्रोसीजर आप फॉलो कर सकते हैं, किसी भी लॉयर को हायर करिए और किसी भी वजह से अगर हस्बैंड और वाइफ साथ नहीं रहना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सिंपल।
ठीक है। तो Hindu Marriage Act के ज़रिए क्यों डिवोर्स लेना ज़रूरी है?
हम्म।
सर इसलिए कि कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो होता है।
वो तो हो गया ना।
जी।
कॉन्स्टिट्यूशन में है कि जो भी आप कानून बनाएँगे वो बन जाएगा, लेकिन आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो हिंदू तो नहीं है ना, वो तो सेकुलर है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि 2 हिंदू हैं, एक मर्द है, औरत है, उनकी अगर डिवोर्स उनको चाहिए तो वो Hindu Marriage Act के ज़रिए जाएँगे।
हाँ, तो मसला क्या है?
कि ये क्यों है? Hindu Marriage Act को इन्वोक करना क्यों ज़रूरी है?
सिंपल सी चीज़ है, जब से हिंदुस्तान आज़ाद हुआ है, रूल है तो रूल तो फॉलो करना पड़ेगा। अगर हम सड़क पे चलें तो Rule of the road follow करना पड़ेगा।
सही बात है।
अगर हम एक कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू गवर्न हो रहे हैं
चलिए सही हो गया। मैं बस बस एक आखिरी सवाल इससे कि अगर कोई हिंदू इस एक्ट को यूज़ ना करना चाहे, तो फिर वो डिवोर्स कर सकता है या ल वो कोई खातून है, औरत है, ले सकती है?
नहीं, हमारे यहाँ डाइव हम हमारे हिंदू धर्म में डाइवोर्स का कोई कांसेप्ट ही नहीं है।
बहुत शुक्रिया आपका, मैं यही जानना चाह रहा था।
कोई कांसेप्ट नहीं है सर, हमारे यहाँ जन्म-जन्म का
Thank you Aamir भाई।
वेरी गुड।
रिश्ता है।
आमिर भाई वो बहुत बहुत अफ़सोस है वो जो आपके
यानी इसका मतलब है, यानी वो ठीक है, यानी इसका मतलब है मैं मैं उस लेडी को कह देता हूँ कि आप शोक मनाइए, I am really sorry for that, मैं यही कह दूंगा। विष्णु भाई thank you जी।
नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है। अगर उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो उनको बिल्कुल
नहीं वो नहीं वो ज़रूरी है ना इसलिए विष्णु भाई के देखें ना एक चीज़ होती है जिसे कहा जाता है लीगल जुरिस्डिक्शन कि जो हिंदू एक्ट है, Hindu Marriage Act है माफ़ी चाहूँगा, वो एप्लीकेबल होगा इंडिया की मेनलैंड पे, वो किसी और मुल्क पे नहीं होगा। तो उसमें अगर आपने डिवोर्स वगैरह करनी है तो ज़रूरी है ना कि दोनों उस मुल्क में हों। अब एक पार्टी चली जाती है अमेरिका में, कहीं और चली जाती है इधर-उधर, तो वो वहाँ से तो नहीं कह सकते कि आपने तलाक ज़रूर भेजनी है। तो उसके लिए तो आपको फिर नलिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा जो मुफ्ती साहब ने आगे आपको जवाब दिया है। तो इसलिए
नहीं, नहीं, तो अगर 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 आपकी नेशनैलिटी हिंदू है, मेरी बात सुनिए।
जी, आप ये कह रहे थे कि Hindu Marriage Act में आपको तलाक चाहिए, फौरन मिल जाएगी। Kerala High Court denies divorce to couple, says use and throw culture influencing marriage. तो जी तलाक चाहिए थी Hindu Marriage Act के तहत, नहीं मिली।
क्या कहिएगा,
अगर वो हाई कोर्ट के थ्रू जाएँ, अगर हाई कोर्ट के नहीं फिर सुप्रीम कोर्ट के थ्रू जाएँ, सिंपल सी बात है।
आपको पता है, आपको पता है कि अगर इस तरह आप जाएं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से high court to supreme court कितने साल लगते हैं और कितना खर्चा आता है?
उतनी देर में वैसे ही बेवा हो जाएगी भाई। विष्णु भाई क्या कर रहे हैं?
नहीं, नहीं, देखिए ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर एक अच्छा लीगल अगर आप हायर कर लें वकील तो आपकी ये चीज़ें साल 2 साल के अंदर हो जाती
वो फीस आप पे करेंगे विष्णु भाई, फीस आप पे करेंगे। ओ भाई गरीब लोग हैं यार यहाँ।
आप सर मेरे सर आप मेरे पास भेज दीजिए, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट उनका डाइवोर्स करवा दूँगा, मेरे पास लॉयर हैं।
वो मैं मैं वो जो दुबई वाली फैमिली आपके पास भेजता हूँ ताकि वो आपके साथ सीधे हों।
बिल्कुल सर भेज दीजिए, मैं अपना नंबर दे रहा हूँ मैं अपना नंबर दे रहा हूँ।
आपको पता है वो कितनी आप विष्णु भाई, आपको पता है वो कितनी समस्या में है? पांच साल से उसका पति उससे दूर है विष्णु भाई।
सर मैं
अब Niyoga प्रथा ना निकाल लीजिएगा।
आमिर भाई अपना नंबर दे रहा हूँ।
जी
आमिर भाई मैं अल मैं इस समय प्रयाग में हूँ, इलाहाबाद में, यहाँ पे हाई कोर्ट है। आप मेरा नंबर नोट करिए, ऑन the record बोल रहा हूँ, 7007920430 काइंडली आप मुझे उनके पास भेजिए, मैं उनकी पूरी लीगल मदद करूँगा।
ठीक
मैं सबके साथ रहूँगा।
ठीक है, डिवोर्स का केस आप बहुत जल्दी पकड़ लिए हैं, ठीक है जी
डेफिनिटली सर आप मुझे भेजें। आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है अगर वास्तव में उनके साथ कुछ ज़्यादती हो रही है तो आप भेजें।
ठीक जी ठीक है
मेरा नंबर है 7007920430 आप बिल्कुल भेजें, मैं पूरी मदद करूँगा और उम्मीद है कि वो बिल्कुल इससे निकल जाएँगे।
ठीक है, तो तो अग, ठीक है, तो विष्णु भाई अगर उन्होंने मनुस्मृति का श्लोक दिखा दिया तो उसका क्या करेंगे, या वेदों से दिखा दिया कि जन्म जन्म से चल
क्या म आप आप बताएँ मनुस्मृति का श्लोक क्या कहता है? आमिर भाई आप बार-बार चर्चा को कहाँ से कहाँ लेके जाते हैं।
मैं देख ये देख नहीं, ओहो सनातन धर्म के शास्त्र है ना, अध्याय चार के अंदर वही लिखे हुए हैं अधिकार औरत के।
क्या कहते हैं सर बताएँ तो सही, मनुस्मृति को आप कोट तो करें।
मैं बता तो मैं कोट कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि औरत को ये अधिकार नहीं है कि वो इंडिपेंडेंट रहे, जीवित रहे जब तक वहां।
आप कोट करें मनुस्मृति को। सर आप ओ ओपन करें ना सर।
अच्छा, एक चीज, दूसरी चीज ये है कि डिवोर्स नहीं ले सकती।
मनुस्मृति को मेरे मेरे स्क्रीन पे को कोट करें सर, अगर मनुस्मृति का रेफरेंस दे रहे हैं तो सामने दें ना बात में।
मैं मैं फो, मैं इस वक्त विष्णु जी विष्णु जी फोन से हूं इस वक्त, बस ये क्षमा चाहता हूं, वरना मैं जरूर कोट कर देता।
सर आपके ऑनरेबल बाकी सारे लोग हैं, आप मनुस्मृति का वो चीज़ रेफरेंस कोट करें सर, जेन्युइन रेफरेंस कोट करें, मैं भी तो देखना चाहूँ।
मैं आपको बता रहा हूं, एक मिनट, मैं मैं आप मेरे साथ रहेंगे, मुझे फिर लैपटॉप से आने दीजिएगा, मैं फिर कोट कर देता हूँ।
सर बड़े शौक से आप आएँ, अगर आप मनुस्मृति का रेफरेंस कोट करें तो
नहीं, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए,
जी।
काइंडली करें आप।
रुक जाइए मनु, देखें, रुक जाइए एक मिनट। आपको स्क्रीन दिख रही है मेरी?
मेरा क्वेश्चन मुफ्ती साहब से था, आप ज़बरदस्ती बीच में पड़ पड़े।
आ, मेरा मेरा मेरी स्क्रीन दिख रही है आपको?
विष्णु
मैं केवल 2 क्वेश्चन लेके आया था, द 5-7
विश, विश,
एक मिनट, मेरी स्क्रीन दिख रही है?
मिनट मेरे पास टाइम था, आप चर्चा को फिर कहीं लेके गए।
विश, विष्णु जी विष्णु जी विष्णु जी आपके आपके अहंकार का कारण मुझे समझ नहीं आ रहा। आप तो बड़े ठंडे थे विष्णु जी, क्या हुआ? कोई डिवोर्स का केस आपके साथ तो नहीं हुआ कहीं?
आप मेरे ऊपर तोहमतें लगा रहे हैं सर।
जी मुफ्ती साहब की बात सुन लें जरा, मुफ्ती साहब की बात।
देखें देखें देखें, ये खाम खई आ गया यार ये। आ, इसमें जो है देखें, आपको ये तो दिख ही रहा होगा, no divorce under article 142 if one side unwilling, Supreme Court. ये टाइम्स ऑफ इंडिया का है। तो आपने कहा सुप्रीम कोर्ट तक चले जाएं, तो भैया बंदा सुप्रीम कोर्ट चला गया, एक साइड अनविलिंग है, ठीक है, और दूसरी साइड विलिंग है।
ओहो।
सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि डिवोर्स नहीं होगी। अब बताइए बंदा जाए तो कहां जाए?
हम्म। जी विष्णु भाई,
सर सुप्रीम कोर्ट का वो रेफरेंस दे दें, उसका ऑर्डर नंबर तो दें, सुप्रीम कोर्ट ऐसे नहीं बोलता है। Case to case matter differ होते हैं।
मतलब आपने कहा सुप्रीम कोर्ट चले जाएं, तो अगर यही बात है कि केस टू केस डिफर होता है और मुझे लग रहा है कि आप लॉयर हैं, तो आप फिर सुप्रीम कोर्ट का रेफरेंस ना दें। आप ये कहें भाई केस टू केस डिफर होता है, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में उसको तलाक मिल जाए और हो सकता है ना मिले। फिर
नहीं नहीं मुफ्ती साहब,
साहब नहीं
आप सुप्रीम कोर्ट का
ये ये ठीक नहीं,
ऐसा नहीं होगा कि नहीं मिलेगा,
एब्सोल्यूट, आप
नहीं नहीं ये
नहीं, नहीं, नहीं।
सुप्रीम कोर्ट का एब्सोल्यूट रेफरेंस ना दें।
ठीक
एज ए लॉयर आप,
बिल्कुल दूँगा सर।
नहीं नहीं ये विष्णु साहब आप ये
ये आपकी, अगर आप लॉयर हैं तो फिर आप गलत कह रहे हैं। जी
जी नहीं बिल्कुल गलत कह रहे हैं मुफ्ती साहब, बिल्कुल ये गलत कह रहे हैं।
मुफ्ती साहब मैंने मैंने ऑन the रिकॉर्ड अपना नंबर दिया है, मैं इलाहाबाद हाई कोर्ट में हूँ, मैंने आपसे कहा कि अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन इस तरह से दिक्कत में है, तो आप मुझे काइंडली भेजें, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट उसकी मदद करूँगा।
मेरी विष्णु साहब आपका
मैं एक ज़िम्मेदार व्यक्ति
ये
वो बड़ा अच्छा करेंगे आप, लेकिन
हूँ, 50 साल की मेरी उम्र है, अगर
ये जरा
रिकॉर्ड की विष्णु साहब विष्णु साहब वो आप ज़रूर मदद कीजिएगा, लेकिन रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए ज़रूरी है।
मैं कोई बात कहता हूँ तो मैं जेन्युइन तरीके से कहता हूँ।
क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि इंडिया में डॉक्ट्रिन ऑफ प्रेसिडेंस नहीं है?
देखिए, हमारे यहाँ एक देखिए अ, कैसर साहब एक बात मैं बता दूँ अ, अभी ये स्ट्रीम क्वेश्चन आंसरिंग की थी, तो मैं सिर्फ़ 2 क्वेश्चन लेके आया था।
जबरदस्त, जबरदस्त।
पहले क्वेश्चन का आंसर मुफ्ती साहब ने दे दिया, दूसरा क्वेश्चन करके मैं बड़े गेसिंग तरीके से वापस जाना चाह रहा था और फिर मैं अ
नहीं, आपने ये केस टू केस वाली बात कही है तो वो लीगली गलत बात आप कह रहे हैं ना, क्योंकि इंडिया का जो लीगल सिस्टम है वो ऐसा नहीं है कि वो केस टू केस बेसिस पे चलता है, नुआंसेस हर जगह पे होती हैं, लेकिन once a decision is made तो वो आपके नेशनल लीगल फ्रेमवर्क का हिस्सा बनता है through the doctrine of precedence, वो लॉ होता है।
हाँ जी।
ऐसा तो ना कहना कि केस टू केस बेसिस पे वो डिफरेंट हर
नहीं, तो आप क्या इस नहीं, नहीं, देखिए सिंपल सी चीज़ है अगर अ, देखिए अ, कैसर साहब एक बात मैं बता दूँ, अगर 2 रिश अ, 2 लोगों के बीच में अगर कोई रिलेशनशिप बिल्ड अप होती है, तो उसकी कोई जेन्युइन रीज़न होती है। अगर 2 लोग अलहदा होते हैं, तो उसकी भी कोई न कोई जेन्युइन वजह होती है। तो सबसे पहले चीज़ तो ज़रूरी है कि अगर 2 व्यक्ति आपस में अ, इस स्तर तक पहुँच गए हैं कि वो साथ नहीं रह सकते, तो उसकी वजह क्या है? उनके घर के, उनके परिवार के, उनके जो कुल की जो परंपरा है, बड़े बूढ़े लोग मिलकर के उनकी काउंसलिंग करें।
वो तो वहाँ आमिर भाई ने बता दिया ना कि क्या वजह है इस केस में।
और वो दूर कर लें उस चीज़ को, बात समझें। कोर्ट में भी सर प्रोसीडिंग ये होती है कि लो लीगल अ अ, कोई चीज़ होने से पहले उनकी काउंसलिंग की जाती है। कोर्ट इस टाइप का मौका देती है कि दोनों लोग के बीच में काउंसलिंग हो और किसी ऑनरेबल पर्सन के बीच में काउंसलिंग हो और कोशिश हो कि वो जो मैरिज है, वो आगे कंटिन्यू करे।
विष्णु साहब, we we agree with that, we agree with it.
अगर स्थितियाँ इस तरह की होती हैं, तो डेफ़िनिटली उनके पास राइट्स है वो अलग हो सकें।
अरे विष्णु साहब, ये सारी की सारी बातें आपकी, हजरत मेरी बात सुनिए, आपकी सारी की सारी बातें ठीक हैं।
जी।
प्रॉब्लम ये है कि आपको ये सारा मैकेनिज्म इसलिए यूज करना पड़ता है कि आपके धर्म में ऐसा कोई राइट है नहीं, इसलिए आपको ये रास्ते निकालने पड़ते हैं। पॉइंट ये है, उसको आप समझने की कोशिश करें। आप जितना बताएंगे ना मैकेनिज्म क्या है, वो अपने ही खिलाफ आप केस कर रहे हैं।
तो गोया आप कहना क्या चाहते हैं? नहीं, नहीं, गोया आप कहना क्या चाहते हैं? आपको अ, अगर आप अ, अगर आप इस पे बात ही करना चाहते हैं, तो चलिए 5 मिनट बात ही कर लेते हैं। हिंदुइज़्म में मैरिज का जो कॉन्सेप्ट है, वो इस्लाम से बिल्कुल डिफर है। Both are the different thing.
जी जी, यही कह रहे हैं।
नहीं, हिंदुइज्म में तो डिवोर्स, डिवोर्स का कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
Sir 1 to 1 one one to one बंदा बात कर ले, कोई एक व्यक्ति बात कर ले।
है ही नहीं है ना ji.
जी जी जी
मैं मैं अब बात नहीं करूंगा।
वन वन टू वन ही कर रहे हैं।
जी हाँ।
जी।
अच्छा, मैं मैं एक चीज रखना चाहता हूँ व- अ, विष्णु भैया, ये मेरे साथ आके डिटेल में डिस्कस कीजिएगा, क्योंकि अभी तो काफी टाइम हो गया, मगर मनुस्मृति आप मुझसे पूछ रहे हैं, मनुस्मृति अध्याय पांच है और श्लोका बीस है करीबन, 148 से लेकर 168 तक, यानी 148 से लेकर 168 तक।
सामने सर अभी तक आपने रखा नहीं सर।
जी
अच्छा आमिर भाई, आमिर भाई मैं चाहता हूँ कैसर भाई बात कर लें, क्योंकि वो बात कर रहे थे। जी
जी जी जी जी जी कैसर भाई मुकम्मल कर।
हाँ, कैसर भाई आप बात कर लें।
जी।
अच्छा, मैंने तो वॉलंटियर किया था कि वो एक किसी एक साहब से बात करना चाहते हैं, तो चलिए मैं उसमें ना बोलूं।
हाँ, कैसर भाई आप कुछ कह रहे थे?
देखिए विष्णु साहब, इशू ये है कि आप जितना भी बता रहे हैं ना अपने लीगल सिस्टम के बारे में, ये इसलिए बता रहे हैं कि एक एक बहुत बड़ा एक गैप है सनातन धर्म में, जिसको कंपनसेट किया जा रहा है through the court, through the counselling, through the procedures, ये वो वगैरह वगैरह। तो हम और आप एक ही पेज पे हैं, हम एक ही बात कह रहे हैं कि आपके रिलीजन में डिवोर्स के राइट्स नहीं हैं, देयरफॉर आपको क्रिएटिविटी इस तरह की करनी पड़ती है।
नहीं, ऐसा नहीं है।
है डिवोर्स के राइट्स, बताइए क्या है?
नहीं, यहाँ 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 पे आप थोड़े-से गलतफ़हमी के शिकार हैं।
आप पहले इस चीज़ को समझें कि जी, आप पहले इस चीज़ को समझें कि हिंदू हिंदुइज़्म में विवाह का और इस्लाम में विवाह का कॉन्सेप्ट क्या है?
हो सकता है, आप बता दीजिए।
ये ये बहुत लंबा घुमाएंगे, मैं सिंपल करना चाह रहा हूँ। ये अब ये खेल खेलेंगे जी वन टू वन। और भाई मेरे बात सुने, आप सीधी कोई कोई प्रमाण दिखा दें जिसमें डिवोर्स का हो, दिखा दें। मैंने आपको बताया मनुस्मृति अध्याय पांच वन फोर्टी एट से वन सिक्सटी एट, कोई इख्तियार नहीं है, अधिकार नहीं है इंडिपेंडेंट वुमेन को। आप मुझे बता दें जिस जगह प्रमाण लिखा हो शास्त्रों से कि जहां उसको डिवोर्स का राइट है,
मनुस्मृति खुद ही राइट देती है।
दे दें तो फिर कॉन्ट्राडिक्ट करती है।
मनुस्मृति खुद ही राइट
नंबर दो जी दे दें,
आमिर हक साहब आप टाइम ले लीजिए, इस मुद्दे पे हम लोग फिर कभी बात कर लेंगे।
आप दे प्रमाण दे दीजिए, मैंने दे दिया ना, अब आपका जिम्मा, भागने नहीं दूंगा विष्णु भाई।
मनु मैं मैं मनुस्मृति से ही आपको राय अ, आपको प्रमाण दे दूँगा।
आप तो दें, दे दे दें, दें अभी दें, अभी दें।
और सुनिए सुनिए, नहीं सर देख
आपने पहले मुझसे मांगा, मैंने दिया आपको, अब आपकी बारी है, आप दें।
आपने स्क्रीन नहीं ओपन किया सर।
वो स्क्रीन ओपन आप दिखा, अब स्क्रीन ओपन, मैं फोन से हूं, मैं इस वक्त फोन, मैं इस वक्त फोन से हूं।
आप अगर आप प्रमाण ऐसे देते कि आप स्क्रीन ओपन करके देते।
अभी भी अगर आप जिद करेंगे मैं किसी तरीके से भी कोशिश करके स्क्रीनशॉट्स लेके आपके सामने रख दूंगा, मगर आप अभी दे दें डिवोर्स का, मैं उतनी देर निकाल लेता हूं।
कोई बात नहीं। नहीं। मैं मैं सुनिए आमिर भाई तसल्ली से बात कर लिया जाए।
डिवोर्स का दें आप।
हम फिर आप आप आपके आपके स्ट्रीम पे मैं आ जाऊँगा।
विष्णु भाई, विष्णु विष्णु भाई, मैं बड़ी गंभीरता से, विष्णु भाई मैं गंभीर, नहीं नहीं ओहो विष्णु भाई, विष्णु भाई एक मिनट सुनिए, विष्णु भाई एक मिनट सुनिए, आप मेरी स्ट्रीम पर भी आइएगा, वेलकम, आपका स्वागत, जरूर आइएगा, मगर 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 आपने मुझसे अभी, आपने विष्णु भाई आपने मनुस्मृति का प्रमाण मुझसे अभी मांगा था, मैंने दिया, आपने कहा स्क्रीन पर खोल के नहीं दिखाया, मैं उसका भी कोई उपाय निकाल लेता हूं, मैं स्क्रीनशॉट लेके ओवरले के अंदर डाल के आपको दिखा दूंगा।
आपकी स्ट्रीम पे ये बात सुनिए सर। और और इसी मुद्दे पे हम लोग बात कर लेंगे, टाइम रख लेंगे, आराम से बात कर लेंगे।
आप कृपा करके, कृपा करके मुझे डिवोर्स का, डिवोर्स का प्रमाण अभी दिखाइए, डिवोर्स का प्रमाण अभी दिखाइए मुझे अभी।
समय ले लें। आमिर भाई समय ले लें, हम लोग तसल्ली से बात कर लेंगे। तसल्ली से तसल्ली से बात कर लेंगे, क्यों आप घबरा रहे हैं?
मैं गंभीरता से इस विषय को, मैं इस विषय पर गंभीरता से बात कर रहा हूं।
ना मैं कहीं भागा जा रहा हूँ ना विषय को आप लेके आए ना सर।
नहीं ओहो, आप भी लेके आए हैं ना जी, आप इस विषय को गंभीरता से लीजिए, दीजिए प्रमाण।
देखें, मैं मैं कुछ कहना चाहूंगा यहाँ पर। अभी तक की जो गुफ्तगू है उससे जो चीज साबित हुई वो ये कि हमारे प्रभाकर साहब ये कह रहे हैं कि हिंदुइज्म में डिवोर्स का कॉन्सेप्ट नहीं है। ये आप पहले मान चुके हैं, ये मान चुके हैं आप।
रेयर है सर, रेयर रेयर स्पेशल कंडीशन है।
नहीं, आप पहले अगर आप रिवाइंड करेंगे ना, आप पहले मान चुके हैं कि हिंदू हिंदुइज्म में तो हिंदुइज्म में तो कॉन्सेप्ट
पहले माने हैं, माने हैं, यस
नहीं है।
ही नहीं है, इसलिए हम हिंदुइज्म
यस।
वर्ड ही नहीं है सर, डाइवोर्स का वर्ड नहीं मिलेगा।
इसलिए इसलिए हम जो इंडियन मैरिज एक्ट है, Hindu Marriage Act है, सुन लीजिए प्लीज, Hindu Marriage Act है, उसमें आप जाएंगे और वहां से आपको डिवोर्स मिल जाएगी।
कॉन्सेप्ट की बात छोड़ दीजिए
मैंने आपको हाई कोर्ट का भी रेफरेंस दे दिया, जबकि वकील आप हैं, मैं वकील नहीं हूं। हाई कोर्ट का भी रेफरेंस दे दिया, सुप्रीम कोर्ट का भी रेफरेंस दे दिया, जिससे यह साबित हो गया कि डिवोर्स मिलना आसान नहीं है। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि डिवोर्स नहीं मिलेगी, बहुत सारे केसेस ऐसे हैं कि डिवोर्स मिल गई, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से मिल गई होगी।
होते हैं सर, कई होते हैं। जी।
पॉइंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट तक जाने के बाद भी इसकी गारंटी नहीं है कि डिवोर्स मिले। That is the point I was trying to make. आप तो वकील है, आपको तो समझ लेना चाहिए फौरी तौर पर। तो इससे यह साबित हुआ कि Hindu Marriage Act में भी जरूरी नहीं है कि हर औरत की लाचारी का हल हो। ये यहां तक के बात साबित हो गई। अब आप आगे चलें। <clears throat> जी
देखिए, मुफ्ती साहब अ, एक बात मैं क्लियर कर दूँ, इस्लाम ने शादी को जिस बिना पे रखा हुआ है, हिंदुइज़्म में बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल अलग
जी
मनुस्मृति प्रमाण डिवोर्स का जी।
आमिर भाई प्लीज़ बातों को बातों तक रहने दें और डिसेंट वे में बात होने दें।
देखिए
आप लेग pulling करते-करते वहाँ तक चले जाते हैं जहाँ कोई निष्कर्ष नहीं निकलता सर, बात का कोई मतलब निकलना चाहिए।
देखिए it doesn't it doesn't matter. Which सुनिए सुनिए विष्णु भाई, इट डज़न्ट मैटर कि हिंद हिंदुइज़्म में हिंदुइज़्म में क्या फ़लसफ़ा है, इस्लाम में क्या फ़लसफ़ा है।
आप समय ले लें, मैं मनुस्मृति में फिर फिर कभी हम लोग बात कर लेंगे। अभी मैं क्वेश्चन का आंसर देने लगा हूँ।
पॉइंट ये है कि एक मर्द और औरत एक साथ रहते आ रहे हैं। औरत मर्द को नहीं पसंद कर रही या मर्द औरत को नहीं पसंद कर रहा है और वो अलग होना चाहते हैं। यहाँ इस आपके इस हिंदुइज़्म ने उसका सॉल्यूशन नहीं दिया। Hindu Marriage Act आया, उसमें सॉल्यूशन नहीं है 100% तो भाई फिर इस्लाम ही के पास सॉल्यूशन बचा ना। पॉइंट ये है।
नहीं, नहीं, ये आपका अपना दावा है। अभी आपने अ, एक्चुअल में इस्लाम में शादी जो है वो अस्तित्व में कैसे आती है?
वो चाहे जे
हजरत हजरत ये हजरत ये हजरत मैं माजरत चाहता हूँ, मुझे टोकना पड़ेगा, ये बहुत लंबा, क्योंकि देखिए मैंने इनसे प्रमाण मांगा डिवोर्स का, इन्होंने दिया, मैं आप सनातन धर्म का दिखाने लगा हूँ,
हुँ, जी। जी। जी हाँ।
तो दूँगा मैं मैं
जरा देखिएगा, जरा सुने सुने सुने, आप छोड़ दें, मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है, मैं आपको दो प्रमाण दिखाऊंगा मनुस्मृति के।
हुँ। हुँ। हुँ।
मैंने पांचवा अध्याय कहा था, 49 पे देखें, संस्कृत लिखी हुई है, हिंदी का कहेंगे हिंदी का भी निकाल दूंगा।
जी।
अभी आपने चूंकि मुझसे फौरन मांगा, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, ये मेरी ऑनेस्टी और सिंसियरिटी है कि मैं जो बात करूं उसका प्रमाण दिखाऊं। आपने अभी तक नहीं दिखाया। Him to whom her father may give her or her brother with the father's permission, she shall attend upon as long as he lives and shall not disregard him when he is dead. जीवित रहते जब से उसके पिता ने और फादर भाई ने उसको सौंपा, तब से लेकर मृत्यु तक उसके साथ रहेगी, कभी उसको डिसरिगार्ड नहीं करेगी। अगला प्रमाण देख लें, मनुस्मृति अध्याय 5 है और श्लोक बन जाएगा 152। बी ही इल मैनर्ड, बदतमीज क्यों ना हो, जालिम क्यों ना हो, और ऑफ लिकेंशियस हैबिट्स, बुरी आदतों वाला क्यों ना हो, और डेस्टिट्यूट ऑफ गुड क्वालिटीज, और अच्छी आदतों का फुकदान ही उसके अंदर क्यों ना हो, the husband should always be attended upon like a god by the true wife. उसकी देवता और भगवान की तरह उसके पीछे चलना चाहिए, कभी भी उसको छोड़ना नहीं चाहिए, यानी उसको बुरा भी हो तब भी। ये मैंने आपके सामने दो चीजें रख दी हैं जनाब। डिवोर्स का ये दिखा देंगे, जबकि खुद पीछे मान चुके हैं कि डिवोर्स शब्द भी हमारे शास्त्रों के अंदर मौजूद नहीं है।
जी हाँ।
नहीं है, बिल्कुल, मैं कह तो रहा हूँ, आमिर भाई मैं कह तो रहा हूँ हमारे यहाँ तलाक का शब्द नहीं है, हमारे यहाँ डिवोर्स का शब्द नहीं है, हमारे यहाँ पति-पत्नी मिलते हैं तो जन्मों-जन्मों का रिश्ता होता है, अलहदा और अलग रहने की कोई कोई कंडीशन ही नहीं होती है, विशेष कंडीशन होती
धन्यवाद। चलो
जन्मों-जन्मों का रिश्ता कैसे हो सकता है जब अगले जन्म में यही नहीं पता कि वो इंसान पैदा होगा कि नहीं?
है। हुँ।
आय हाय हाय, क्या बात है,
तो कुल मिलाकर के आप लोगों ने
क्या बात है, जबरदस्त, आय हाय हाय हजरत, क्या बात है, क्या बात है। विष्णु साहब नॉकआउट के ओ,
मतलब
क्या बात,
बहुत खूबसूरत।
देखिए देखिए जन्मों-जन्मों का
माशाअल्लाह।
कुल मिला के मैं मान के चलूँ कि अच्छा।
रिश्ता आपने आपने इस जन्म में मसलन अपनी पत्नी से आपने विवाह किया, शादी की। अब आप ये कह रहे हैं जन्मों-जन्मों का रिश्ता है। आपको नहीं पता कि अगले जन्म में आप ब्राह्मण पैदा होंगे कि शूद्र पैदा होंगे या क्षत्रिय पैदा होंगे, किस ज़ात में और बिरादरी में आप पैदा होंगे और आपकी वाइफ कहाँ पैदा होंगी और फिर ये भी नहीं पता कि बहैसियत इंसान पैदा होंगे नहीं, तो जन्मों-जन्मों का रिश्ता कैसे कर लिया?
और मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि आप इस जन्म में पति पत्नी के तौर पर रह रहे हैं, हस्बैंड एंड वाइफ के तौर पर रह रहे हैं, ये जरूरी तो नहीं कि आपका पहला जन्म हो या आपका दूसरा तीसरा जन्म भी तो हो सकता है। तो क्या आपकी ये वाली शादी इस बीवी के साथ पिछले जन्म में भी हुई थी?
हम्म हम्म।
अच्छा, कोई दूसरा क्वेश्चन अगर पूछता
और और अगर हुई थी तो दोबारा क्यों हुई? जी
आमिर भाई आपको बीच में पड़ने की कोई बीमारी तो नहीं है? थोड़ा-सा तसल्ली रख लिया करें प्लीज़।
सर, आप प्रमाण नहीं ना दिखा रहे, बीमारी, मैं बीमारियां खत्म करने, कीटाणु खत्म करने के लिए आया हूं।
प्लीज़ थोड़ा सर थोड़ा-सा होल्ड तो करें प्लीज़, थोड़ा-सा तसल्ली रख लिया करें भाई मेरे।
अच्छा विष्णु भाई, मेरा भी एक क्वेश्चन है अभी,
चले।
सर आप 4 लोग हैं, मैं अकेला हूँ, थोड़ी तो रिस्पेक्ट कर लें भाई मेरे।
इजाज़त हो तो मेरा भी एक क्वेश्चन है।
मुफ्ती साहब का क्वेश्चन
चार हैं,
सर मैं आपसे इतने रिस्पेक्ट
बड़ा बेहतरीन है, मैं थोड़ा
बहुत अच्छे,
से मैं आपसे मैं आपसे
आंसर तो दे लूँ।
बहुत अच्छे।
सर थोड़ा वक़्त दिया करें।
इजाज़त मांग रहा हूँ, मैं तो आपसे परमिशन मांग रहा हूँ कि मेरा एक क्वेश्चन है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पूछ लूँ।
सर पूछ लें, मैं मुफ्ती
अच्छा सॉरी कैसर भाई, एक मिनट, एक, एक मिनट,
जी।
साहब का क्वेश्चन आंसर दे लूँ।
कहते हैं, एक मिनट, कहते हैं चार हैं, इनको मुफ्ती साहब भी दो नजर आ रहे हैं, एक तो ये अंदाजा कर लें, ठीक है, दूसरी <laughs> अच्छा दूसरी दू, अच्छा दूसरी दूसरी चीज ये, दूसरी चीज, दूसरी चीज ये है, मैं कैसर भाई को मौका देना चाहता हूँ।
कोई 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 मसला नहीं सर, या ये आप लोगों की बंदा नवाज़ी है, आप चारों लोग मिलकर के मुझे आंसर मुफ्ती साहब के क्वेश्चन का आंसर दे लूँ।
दूसरी चीज ये है कि जवाब भले आए ना आए, शौक इस चीज का है कि मैं पांच से हारा हूं, जवाब नहीं बन पाया, ठीक हो गया जी कैसर भाई।
सर या अच्छा आप आमिर भाई आपको ऐसा क्यों लगता है कि हम यहाँ पे हार-जीत करने बैठे हुए हैं?
विष्णु भाई यही,
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं बैठे हुए सर।
आपको ऐसा लगता है क्या?
विष्णु भाई हम नहीं बैठे, विष्णु भाई मुझे नहीं लगता, मगर आप प्रमाण नहीं दे रहे।
नहीं।
कैसर भाई जी बात करिए,
नहीं, नहीं, ये हम मुझे तो लग रहा है कि मैं विद्वानों के बीच में हूँ, हम लोग किसी अच्छे टॉपिक पे अच्छी तरह से गुफ्तगू कर रहे हैं भई।
नहीं, नहीं, विष्णु साहब, अच्छा पहले तो नहीं, नहीं, भाई मैं बिल्कुल
नहीं नहीं नहीं, वो असल में क्या है, आपने कहा ना कि चार चार लोगों ने एक को घेर रखा है, उसके जवाब में उन्होंने कहा है, वो
हम तो
उसके
रिएक्शन है।
नहीं, हमारा मेरा रिक्वेस्ट
जवाब में था।
हाँ।
मेरा रिक्वेस्ट सिर्फ़ इतना है कि भई ठीक है, ये तो बड़ी आप लोगों की बंदा नवाज़ी है भई, कम से कम किसी मुद्दे पे टॉपिक बात तो हो रही है।
टापक पे, टापक पे कैसर भाई को भी टापक पे बात करने दे भाई, टापक पे करने दे जी कैसर भाई।
हाँ, कैसर भाई आप भी क्वेश्चन कर लें भाई, आमिर भाई तो
गुज़ारिश ये है कि अभी आपने कहा कि आप साबित करेंगे मनुस्मृति से कि जो डिवोर्स का राइट है वो कपल्स के पास है, मोस्ट प्रोबेबली जो औरत है, खातून है, उसके पास भी है।
है।
तो मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहता हूँ कि is it possible कि दो हिंदू हस्बैंड एंड वाइफ हों और वो डिवोर्स को यूज़ करना चाहते हों, एक दूसरे को डिवोर्स करना चाहते हों, तो वो इंडियन वो Hindu Marriage Act के अलावा अपने धर्म की किसी किताब को सामने रखते हुए एक दूसरे को डिवोर्स कर दें, ये हो सकता है?
हो सकता है सर।
अ, बताएंगे किस अ, अ, उस, उस, उस स्क्रिप्चर का हवाला देंगे आप?
जिस जिस भी स्क्रिप्चर के थ्रू उनकी शादी हुई है
हाँ।
जो स्क्रिप्चर लेके देखिए हमारे यहाँ शादी जो होती है, हमारे यहाँ शादी में 2 चीज़ें मेन होती हैं।
हाँ
अग्नि को समक्ष रख कर के, बीच में रख कर के सप्तपदी होती है।
ठीक है। सही।
और मैं प्लीज़ मुझे कोई अ, बीच में डिस्टर्ब ना करें, मुझे 2 मिनट का टाइम दें फिर आप
जी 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 जी।
प्लीज़, प्लीज़ बात कीजिए।
ये
और आमिर भाई प्लीज़ आप थोड़ा 2 मिनट तसल्ली से चुप हो जाइएगा।
इसका मतलब आपके शायद आप
अब आप आमिर भाई को कहेंगे तो फिर वो बोलेंगे, आप
बदले में आप मेरे को 4 मिनट
हाँ,
बोले ही ना।
बोल लीजिएगा, मैं सुनूँगा।
मुझे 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 यही था कि ये कोई ऐसी बात करने लगे हैं, इनको पता था कि जलेबी है।
आप बात
जी कर लें आप, तसल्ली कर रहे हैं, टेंशन ना लें
सर जलेबी नहीं सर मैं जलेबी नहीं बोलता, आप आप टॉपिक पे आने दें, अच्छा क्वेश्चन हो रहा है तो प्लीज़ उसका आंसर देने दें।
जी। विष्णु भाई गंभीरता,
अच्छा, वो अच्छे खासे खामोश बैठे थे, आप ही ने छेड़ा उनको। <laughs>
सर उनकी आदत है वरना
जी बोलिए बोलिए।
दिल दिल के बड़े अच्छे इंसान हैं वो, ऐसा कुछ नहीं है।
विष्णु भाई प्यारे भाई हैं विष्णु भाई, गंभीरता से, मैं गंभीरता
कैसर भाई मैं मैं मैं
जी।
से सुन रहा हूँ जी।
जी, कैसर भाई एक बात मैं देखिए बता रहा हूँ, चूँकि मैं ब्राह्मण भी हूँ।
हमारे यहाँ जब भी विवाह होता है तो सप्तपदी होती है।
जी, जी। हुँ, हुँ।
बीच में अग्नि को साक्षी मान करके वर और कन्या एक दूसरे को वचन देते हैं। 7 वचन कन्या माँगती है वर से और 5 वचन वर माँगता है कन्या से।
ठीक है।
और वर और कन्या दोनों पक्ष के बंधु-बांधव वहाँ पे उपस्थित रहते हैं और हमारे यहाँ ये माने जाते हैं कि जो 16 दिक्पाल हैं, वो मौजूद रहते हैं, ध्रुव तारा मौजूद रहता है और सबकी उपस्थिति में ये दोनों जो है पति-पत्नी विवाह बंधन में बंधते हैं, इसको पाणिग्रहण संस्कार भी कहते हैं।
हुँ।
जिस लड़की का की तरफ किसी ने आँख उठा के भी नहीं देखा होता है, भरी महफ़िल में ल लड़का जो है लड़की का हाथ पकड़ता है।
हुँ।
और हाथ पकड़ने का मतलब होता है कि वो ऐसी ज़िम्मेदारी को साथ लेने के लिए आगे बढ़ रहा है, जिसको उसे ताउम्र निभानी पड़ेगी। इस जन्म में भी, अगले जन्म में भी वो कभी भी अलग नहीं हो सकते हैं। और 2-4 बड़े प्यारे रिचुअल होते हैं मुफ्ती साहब मैं आपके लिए अ अ, बताना चाहूँगा।
ठीक।
हमारे यहाँ एक कस्टम होता है, धान जिसका चावल होता है धान, वो नहीं सर, नहीं,
अ, मैं, मैं टोक, विष्णु भाई सॉरी, मैं टोक नहीं रहा, बस जब जवाब मिल जाए तो मुझे बता दीजिएगा, मैं जवाब का इंतजार कर रहा हूं, मैं टोक नहीं रहा जी, कैरी ऑन।
आप बात का फ्लो खराब कर देते हैं सर, आप कोई मतलब कहीं निष्कर्ष पे पहुँचने ही नहीं देते हैं।
अच्छा, आप बात बात कैरी ऑन करें।
अरे आप तो वकील साहब हैं, आपको तो आदत होनी चाहिए ना इसकी।
<chuckles>
नहीं सर, प्लीज़।
हाँ।
अच्छा विष्णु साहब, आमिर साहब की तरफ से जो ऑब्जेक्शन थी ना मैं ओवररूल करूँगा, आप कैरी ऑन करें प्लीज़।
हर चीज़ के
<laughs>
हाँ, नहीं 2 मिनट ज़्यादा सर मैं 4 मिनट मौका दूँगा, मैं 4 मिनट तो सभी आप मुझे 2 मिनट तो सुन लें।
जी, जी। <chuckles> जी, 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 जी।
और मैं केवल टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ सर, देखिए मैं कभी पर्सनल नहीं होता बातचीत के दौरान। मेरा ये अ
नहीं नहीं, ये तो ये मजाक चल रहा है, मजाक। कोई आप इसको ये समझिए कि आपके साथ कोई पर्सनल हो रहा है।
मैं तो अ धान होता है सर, धान में उसको जो है बालू में भून दिया जाता है, मतलब उसको बिल्कुल जला दिया जाता है, तो उसमें एक लावा निकलता है, जिसे जिसे धान आप समझते होंगे, चावल जिससे निकलता है।
हम्म। <clears throat> जी।
तो एक कस्टम होता है और पत्थल का लोढ़ा उसको बोलते हैं यहाँ पे रीजनल अ अ, लैंग्वेज में जिसमें सिलबट्टे पे उसको बट्टा बोलते हैं, वहाँ रखा जाता है।
हुँ।
तो गोया इस बात की वर प्रतिज्ञा करता है कि कितनी भी मुसीबत आए, जिस तरह से धान से उसका लावा पृथक नहीं हो सकता है, डिवाइड नहीं हो सकता है, मतलब वो बिल्कुल भून दिया जाता है, जल के खाक हो जाता है, लेकिन फिर भी धान और लावा अलग नहीं होते हैं। उसी तरह से आप और पति-पत्नी चाहे जितनी भी दुनिया की मुसीबतें आ जाएँ, आप अलग नहीं होंगे।
चाहे मौत भी आ जाए,
कुछ भी कुछ भी सर, मौत तो छोटी चीज़ है। कोई भी
चाहे, और फिर अगर अगर मान लीजिए मौत आ जाए हस्बैंड की, तो फिर इसीलिए सती होना चाहिए, सती होना चाहिए ना।
कुछ भी सर मौत नहीं, नहीं सर, वो दूसरा सर पहले आप यहाँ पे आएँ, ये ये क्वेश्चन आप होल्ड करें, मैं जो कह रहा हूँ पहले उस चीज़ को समझें, उसके मंतव्य को समझें।
नहीं, सती का तो कॉन्सेप्ट ही यही है ना भाई, जन्मों जन्मों का साथ है, अगले जन्म में भी साथ ही जाना है।
नहीं, नहीं।
सती का तो कॉन्सेप्ट ही यही है ना।
सर वो चीज़ अलग है, ये चीज़ अलग है। Both are the different things sir मैं जहाँ पे बात कर रहा हूँ पहले इसको पूरा पूरा कर लूँ, let me complete.
चले। हम्म।
तो वहाँ पे एक चीज़ ये रिचुअल के माध्यम से आती है कि किसी भी कीमत पे आप पति-पत्नी का साथ अलहदा नहीं हो सकता है।
सही है।
अगर आप इस चीज़ के लिए राज़ी हैं, तब आप लड़की का हाथ पकड़ें। एक उसमें श्लोक आता है कि तव चित्तम मम अनुचित्तम, तुम्हारा चित्त मेरे चित्त के अनुकूल हो तो तुम मेरी वामांगिनी बनो।
हुँ।
अगर आपका दिल मेरे दिल से मिलता हो तब आप मेरी वामांगिनी बनिए।
सही है। हो गया, ठीक है।
हम और आप बिल्कुल अलग हो नहीं सकते।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए आपकी बात हो गई जी।
तो अच्छा, अब वहाँ पे म वहाँ पे लड़की जो है 7 वचन माँगती है।
7 वचन उसके होते हैं और लड़का बदले में 5 वचन माँगता है। इस पे चर्चा फिर कभी हो जाएगी क्योंकि लंबा हो जाएगा सेशन आपका और
तो विष्णु भाई ये सात वचन उसने पिछले जन्म में भी तो मांगे होंगे।
सर पिछले जन्म की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस जन्म की बात कर रहा हूँ जहाँ से जहाँ ये
सर अभी आप कह रहे हैं कि जन्मों जन्मों का साथ है, तो ये वाला ये वाला जो इस जो इस वक्त जो शादी हुई है ये पिछले जन्म में भी तो हुई थी ना?
इस इस विवाह बंधन के बाद। नहीं, मनुष्य के जन्म में जो शादी होती है, यहाँ के बाद की मैं बात कर रहा हूँ। ये ये शादी इस जन्म में इस मृत्यु लोक पे आई हुई है, बात आप समझे हमारे यहाँ लोकों का कांसेप्ट है। जैसे ये मृत्यु लोक है, वैसे स्वर्ग लोक होता है, वैसे विष्णु लोक होता है, वैसे सारे लोक होते हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो ये ये जो मनुष्य लोक है अ, ये जो मनुष्य लोक है, यहाँ पे आपकी शादी आती है और कांसेप्ट ये है कि आप कभी पति-पत्नी अलग नहीं रह सकते हैं।
सारी बातें वि- विश, विष्णु भाई सारी बातें आपकी दुरुस्त हैं हजरत, सारी बातें आपकी दुरुस्त हैं। सर मेरी अर्ज़ सुनेंगे?
तो चूँकि अब आप अलग हो नहीं सकते हैं हाँ,
मेरी अर्ज़ सुनेंगे? आपकी आपकी
मुझ पे मुझ पे तो
कैसर भाई।
बातें सारी दुरुस्त हैं।
पहले ही पाबंदी है जी। कैसर भाई आप ही बात करें जी।
जी, मैं बस सिर्फ दोबारा कोर्ट जो है ना वो अ, केस को इन ऑर्डर लेके आना चाहती है। मेरा सवाल आपसे हजूर ये था कि क्या इन Hindu Marriage Act को साइड पे रखते हुए कोई कपल एक दूसरे को डिवोर्स कर सकता है स्क्रिप्चर को सामने रखते हुए, जिसका आपने जवाब देना था कि हाँ इस तरह से कर सकती है।
मैं दे रहा हूँ सर, मैं कैसर भाई दे सकता हूँ।
नहीं दे रहे हैं ना, आप वहां पे आ जाइए।
दे रहा हूँ सर, दे रहा हूँ क्योंकि मुफ्ती साहब के क्वेश्चन का आंसर मुझे देना था, मैं आपके क्वेश्चन पे आ रहा हूँ।
अभी आप बता रहे हैं कि उसकी ब्यूटी क्या है, सारी अच्छी बातें हैं, आपके रिलीजन की बड़ी रिस्पेक्ट है, आपके
दे रहा हूँ मैं सर, मैं दे रहा हूँ।
हाँ जल्दी से दे दीजिए वरना सैम भाई जो है कमेंट में बैठे हैं वो आकर कहेंगे कोर्ट
रिलीजन की बहुत रिस्पेक्ट है। हाँ।
दो दो
is adjourned.
<laughs> हाँ, उनका तो जुमला ही बड़ा फेवरेट है।
दो बातें आती हैं सर, 2 बातें 2 बातें आती हैं सर।
जी।
अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए पति नपुंसक हो
<laughs>
हम्म।
अगर पति नपुंसक हो, चाहे 10-12 वर्षों से विदेश में चला गया, उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही हो या इस तरह की 1-2 परिस्थितियाँ और हैं।
हम्म, सही। हम्म,
अगर इस तरह की कोई बहुत बहुत विपरीत परिस्थिति हो, rarest of the rare case है सर, तो उस उस स्थिति में लड़की को दूसरी शादी करने की मनुस्मृति ही इजाज़त देती है।
सही, ठीक।
या गवर्नमेंट की लगभग
अच्छा अगर अगर शौहर लड़कियों अगर शौहर जो है वो लड़की पर टॉर्चर करता हो दिन रात,
सर देखिए, कोई शौहर हिंदुइज़्म में लड़की के ऊपर टॉर्चर कर ही नहीं सकता है। उसके माँ-बाप कहाँ हैं,
ओहो, हाँ,
ये क्या बात हुई? ये क्या
बंधु-बांधव कहाँ हैं?
शादी कर शादी करते उसके हाथ काट दिए जाते हैं।
बात हुई?
अच्छा मेरा से जवाब दे दें भाई। वो क्या- मुफ्ती साहब ये तो मुफ्ती साहब ये तो टॉर्चर की मुफ्ती साहब टॉर्चर की बात तो आएगी बाद में।
अगर कोई ल अगर कोई शौहर अपनी टॉर्चर कर रहा है।
मेरा विष्णु विष्णु भाई मुझे भी तो मैं भी इधर ही रह रहा हूँ, मुझे बोलने तो दें। मेरा आपने कहा मनुस्मृति, हाँ
बोले सर, अमीर भाई बात कर रहे हैं।
आमिर भाई तो यूपी यूपी में रह रहे हैं, इलाहाबाद के करीब ही हैं जी।
मनुस्मृति के अनुसार जी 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 मिलेंगे विष्णु भाई के साथ चाय पियेंगे।
हाँ। हम्म।
अच्छा विष्णु भाई जी
आमिर भाई, आमिर भाई मुझे मुझे एक इजाजत है, मेरा सवाल में सिर्फ एक छोटी सी चीज रह गई है, फिर मैं हैंड ओवर करता हूँ आपको।
जी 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 जी।
हाँ, कैसर भाई बोलिए।
अ, विष्णु साहब, आपने बताया कि अगर कोई पति इस तरह का है, सर्टन सर्कमस्टांसेस में वो जो औरत है वो एक वो श- ए, शादी कर सकती है वो।
हाँ।
अ, अगरचे आमिर भाई ने आपके स्क्रिप्चर में बड़ा एक्सप्लिसिटली बताया था कि वो जैसा ही क्यों ना हो, जैसा ही क्यों ना हो, वो नहीं कर सकती, लेकिन आपकी बात अगर हम मान लेते हैं एक मिनट के लिए, तो मैं समझना ये चाहता हूँ कि जो इवन इनकी जो लिसेंशियस है, ये भी उसमें लिखा हुआ था कि इवन वो ऐसा भी है तो फिर भी सारा कुछ जायज़ है। लेकिन आप ये कहते हैं कि वो दूसरी जगह पे शादी कर सकती है, तो अगर वो दूसरी जगह पे शादी कर सकती है तो क्या इस सूरत में उसका जो पहला हस्बैंड है वो भी उसका हस्बैंड रहेगा या उससे डिवोर्स हो जाएगी?
नहीं। नहीं, उससे डिवोर्स हो जाएगी सर।
उसको स्क्रिप्चर आप बता सकते हैं जिसकी रोशनी में आप ये कह रहे हैं?
मनुस्मृति में ही इसका उदाहरण मिलता है, मनुस्मृति भी मिलती है याज्ञवल्क्य स्मृति भी मिलती
गलत बोल रहे हैं, मैं गलत
आप आप बता
है।
गलत बोल रहे हैं विष्णु भाई, मैं मैं मुझे टोकना पड़ेगा, यही पॉइंट था।
सकते हैं? आप वर्स कोट
कैसर भाई thank you, आप उधर ले आए हैं, उसी गली में आप ले आए हैं, thank you.
जी, जी, जी।
Vishnu भाई ने बोला कि मनुस्मृति के अनुसार अगर कोई पति विदेश में सफर के लिए गया हुआ है तो जनाब दूसरी शादी जो है वो औरत दस बरस के लिए शादी कर। मनुस्मृति में पूरा मेन्यू कार्ड दिया है, मुझे भी सुन लें, मुझे भी सुन, मनुस्मृति में पूरा मेन्यू कार्ड दिया है।
नहीं, नहीं, उसमें नहीं होगा।
मैंने एक प्रोग्राम किया, जिंदगी का मजा तो Niyoga में है, आय हाय हाय, प्रोग्राम देखने से ताल्लुक रखता है। <laughs> अच्छा, उसमें मैंने
आप घूम फिर के वहीं आते हैं, म मजबूरी आपके साथ नहीं है कि आप आप बाहर आ नहीं सकते।
विष्णु भाई सुन तो ले, जरा लाइटर नोट बात करते हैं, कोई समस्या नहीं है। अच्छा अच्छा, तो उधर मनुस्मृति का मैंने उदाहरण पेश किया है।
आपकी तजवीज़ बड़ी जबरदस्त है आमिर भाई।
<laughs> तो अच्छा, उधर मनुस्मृति का पूरा मेन्यू मौजूद है कि अगर ज्ञान प्राप्ति के लिए कोई गया है या कोई नाम कमाने के लिए गया है या कोई धन के लिए गया है तो छह, चार और तीन साल के फर्क के साथ लिखा हुआ है कि अगर पति देव इतनी देर में वापस ना आए तो पत्नी को यह अधिकार दिया गया है कि वो Niyoga कर सकती है, विवाह नहीं। विवाह में और Niyoga में अंतर है। ये स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी लिखा है, विष्णु प्रभाकर जी आर्य समाज की बड़ी उपासना करते हैं और बड़ी उनकी तारीफ करते हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने खुद सत्यार्थ प्रकाश के चौथे समुल्लास के अंदर Niyoga प्रथा के ऊपर डिटेल में बात करते हुए न सिर्फ ये कि ऋग्वेद से उसको निकाला है, यानी पेश किया है, बल्कि मनुस्मृति के भी कई श्लोक पेश करके कहा है कि वो ये कर सकती है। तो ये कहना कि मनुस्मृति में ये है कि अगर पतिदेव बाहर विदेश में चले गए हैं तो उनको जनाब विवाह की इजाजत है, विवाह का अधिकार नहीं।
आमिर भाई।
हत्ता कि वहां पता है क्या लिखा हुआ है, ये ये कह रहे हैं ना डिवोर्स हो जाएगी।
हाँ, बस बस आपका पॉइंट है।
एक एक मिनट जरा, एक एक, एक मिनट जरा सुनिएगा, एक मिनट, आखिरी जुमला।
हुँ, हुँ।
कैसर भाई ने पूछा ना कि पिछले से डिवोर्स हो जाएगी, स्वामी दयानंद सरस्वती पता है क्या लिखते हैं, मनुस्मृति का श्लोक पेश करके और उसका भाष्य करते हुए लिखते हैं कि जब वो पति देव वापस आ जाए तो इस नियोगी पति से, नियोगी पति को छोड़कर उस विवाहित पति के पास वापस चली जाए। ये लिखा हुआ है कि सिर्फ, यानी इसका मतलब ये है कि वो विदेश में इसी बीवी के लिए ही पैसे कमाने क्यों ना गया हो या पढ़ने के लिए क्यों ना गया हो, उसके पीछे Niyoga कर ले, और जब वो पति विवाहित पति वापस आए तो Niyoga वाला जो पति है नियोगित उसको छोड़ दे। ये लिखा हुआ है। ठीक है मेरा भाई, डिवोर्स नहीं है।
अच्छा, ठीक है, अभी मैं वो अभी अच्छा 1 मिनट 1 मिनट। अमीर भाई, आपने तो स्क्रिप्चर हिंदू बहुत पढ़े हुए हैं, कट कॉपी पेस्ट वाले, ज़रा मेरे को Niyoga के 5 एग्ज़ाम्पल आप दे दें।
देखिए आमिर भाई जो है वो श्री श्री पंडित आमिर भाई हैं।
5 एग्ज़ाम्पल मुफ्ती साहब मैं आपके सामने इनको चैलेंज कर रहा हूँ, 5 एग्ज़ाम्पल्स दे दें, 5000 साल के हिंदुइज़्म के इतिहास में।
अच्छा, किसकी, किसका, किसका दे दूं?
5 एग्ज़ाम्पल गिन के मेरे को बताएँ 5 कोई भी 5 5 गिनवाइए।
एक मिनट, एक मिनट, एक जरा सुनिए, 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 मुझे, मुझे, मैं आपको एक चीज बताता हूं। एक गौ माता को रोड से हटाना और एक मुझे टॉपिक से हटाना, ये दुनिया के मुश्किल तरीन काम है, ये मैं आपको बता दूं, दोनों काम मुश्किल हैं। अच्छा, ये आप सुन लें, तवज्जो कीजिएगा इस तरफ। मैंने आपसे डिवोर्स का प्रमाण मांगा मनुस्मृति से, आपने आगे डाल दिया, पेश नहीं किया। अब मैं आपके सामने एक चीज रख रहा हूं, आप उसको नकारें, मैं आपको साबित करके दूंगा। अब मुझे कह रहे हैं एग्जाम्पल पे, एग्जाम्पल पे बात हो रही है या शास्त्रों पे बात हो रही है? नंबर एक।
शास्त्रों पे बात हो रही है तो उसका उदाहरण तो मैं आपसे माँग रहा हूँ ना, अगर अगर आपका नहीं।
नंबर दो, अब सुनिए, अब उदाहरण, उदाहरण श्लोक से बढ़कर, श्लोक से बढ़कर भी कोई चीज हो सकती है, कोई प्रैक्टिस करे ना करे।
हाँ जी, बिल्कुल हो सकती है, क्यों नहीं?
अब एक, एक, एक पॉइंट सुन ले, दूसरा पॉइंट मैं आगे रखने लगा हूं।
एक
दूसरी चीज ये है कि ये, ये कहा गया, ये, ये कहा गया, सुनिए, सुनिएगा जरा, सुनिएगा, ओहो सुनिएगा तो सही ना भाई,
अभी आप पहले पॉइंट पे बात कर लेना, अभी आपने Niyoga की चर्चा उठाई ना, Niyoga एक आमिर नहीं सर आप भी सुनिए मुझे। Niyoga का टॉपिक ऐसा है ये आपका बड़ा फ़ेवरेट टॉपिक है और आप मतलब लोगों को बेवकूफ बनाया करते हैं।
मेरी, मेरी बात।
ज़रा Niyoga के करने वाले 5 लोगों के एग्ज़ाम्पल मुझको दिखाएँ ना।
जी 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 सर, मैं, मैं बिल्कुल बेवकूफ बनाता हूं। प्रमाण मैं पेश करूं, प्रमाण, प्रमाण आप ना पेश करें, प्रमाण मैं पेश करूं और बेवकूफ भी मैं बना रहा हूं, ठीक है।
5 एग्ज़ाम्पल मुझे आप ज़रा दिखा दें।
ऊपर से कहते हैं कट पेस्ट वाले, तो आप पूरी पेश कर दें।
सर Niyoga का एग्ज़ाम्पल आपने दिया कि हमारे यहाँ तलाक की जगह Niyoga प्रथा है, तो प्रथा अगर कॉमन होती तो उसके एग्ज़ाम्पल्स तो मिलेंगे ना।
यार मेरे, मेरे हजरत, हजरत मेरे ख्याल से ये, मेरे ख्याल से ये बात, ये मुद्दा पर, विषय पर बात गंभीरता से नहीं करना चाह रहे।
नहीं सर अब आप
आ, मैं विष्णु भैया, मैं आपसे सिंपल बात आपके सामने रखी थी, मनुस्मृति से डिवोर्स का कोई प्रमाण दिखा दे, आपने कहा है। अच्छा, फिर कैसर भाई ने जब आपसे पूछा तो उन्होंने पूछा किस शास्त्र से आप ये प्रमाण पेश कर रहे हैं, आपने कहा मनुस्मृति में ही इस चीज का उदाहरण है, पेश कर दें। नियोक्त, अच्छा, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती ने, स्वामी दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश के अंदर विवाह और Niyoga में अंतर को बयान किया है।
सर कई कई स्मृतियाँ कई स्मृतियाँ वही मैं कह तो रहा हूँ।
उसने डिटेल से एक्सप्लेन किया है कि विवाह और चीज है और Niyoga और है, इनमें अंतर है, और करीबन छह के करीब अंतर बयान किए हैं।
हाँ।
उनमें से एक ये भी है हाँ कि अलहदगी हो जाती है और इस विवाहित पति से अलहदगी नहीं होती, सेपरेशन नहीं होती, ये भी एक नुक्ता है।
क्या-क्या अंतर बयान Niyoga अच्छा ठीक है, Niyoga किन परिस्थितियों में किया जाता है आपको मालूम है?
म-, मुझे मौका मिला तो जरूर करूंगा जी।
नहीं, Niyoga किन परिस्थितियों में होता है आपको मालूम है? Niyoga है क्या?
तो भाई मैंने क्या करना है इससे, ये मेरे, ये मेरे, ये विषय से इसका कोई संबंध नहीं है।
नहीं, नहीं, तो Niyoga के बारे में आप अगर आपको इतनी डिटेल में जानकारी है
आप डिवोर्स, असल मुद्दा, असल मुद्दा पता क्या है, मैं आपको बताता हूँ विष्णु भाई, आपके साथ हो गया गलत, कोई बात नहीं, मुझे पता है अक्सर अ-, अ-, हमारे साथ आप, आप अक्सर हो जाता है।
आपके साथ नहीं हो गया, आप मेरी बात सुनिए नहीं, नहीं, आमिर भाई आपके साथ एक मसला क्या है आमिर भाई आपके साथ मसला क्या है?
मेरा सुने, मैं, मैं आपको फर्क बताता हूँ, मैं आपको फर्क बताता हूँ।
सुनिए, सुनिए आमिर भाई मुझे भी सुन लीजिए, आपके साथ मसला क्या है?
जी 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 जी
कि देखिए इसको अन्यथा ना लीजिएगा, मेरी एक पर्सनल अ, वो अपनी राय है, मैंने अपनी बात में एक लिमिटेशन बना रखी है।
नहीं नहीं, निकाल लें, निकाल लें, कोई बात नहीं जी,
नहीं, नहीं सर नहीं सर प्लीज़ देखिए मेरा अपना अपना अ, म मेरा अपना ये वो है कि मैं किसी के ऊपर पर्सनल अटैक करता नहीं। मैं अपनी बातचीत की अ, एक लिमिटेशन जानता हूँ, क्रॉस नहीं करता।
कर लें भाई विष्णु भाई, कर लीजिए, कर लीजिए, तमहीद के बगैर कर लीजिए जी।
आपके साथ मसला क्या है आमिर भाई आपके साथ मसला क्या है कि आप लेग पुलिंग करते, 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 करते वहाँ तक चले जाते हैं। आपने अपने लिए कोई बाउंड्री लाइन बना ही नहीं रखी है।
यार ये या मैं
आपसे मेरी गुज़ारिश है देखिए
चलें, मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से
प्रमाण, मैं प्रमाण की बात कर रहा हूँ।
मेरा एक पर्सनल आपसे रिक्वेस्ट है, मेरी बात समझें, आप एक गंभीर sir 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 30 second मुझे बस दें, केवल 30 सेकंड दें।
चलें चलें, एक मिनट एक minute, let me let me intervene let me intervene here. जी।
भाई मेरा हाथ जोड़ के बड़ा विनम्रतापूर्वक आपसे एक रिक्वेस्ट है। कभी भी किसी भी व्यक्ति से अगर आप बात कर रहे हो और जब आप किसी गंभीर विषय पे बात कर रहे हो, तो पहली चीज़ तो आप गंभीर रहें, दूसरी चीज़ पर्सनल अटैक से बचें और तीसरी चीज़ ये मानें कि आपको कुछ विषयों पे गंभीर रिसर्च की ज़रूरत है और ओरिजिनल स्क्रिप्चर पढ़ने की ज़रूरत है।
ठीक है, ओके, ठीक है,
It's a रिक्वेस्ट
ठीक है, ओके,
चलें चलें
आप एक गंभीर व्यक्ति हैं।
ओके, इन
अच्छा,
चलें, ठीक है
जरूर मैं आप, मैं
दूसरी
ठीक है।
आपके सजेशन पे, ठीक है, मैं मान,
चीज़ ये है, आप सही हो सकते हैं दूसरी मेरी बात समझें, आप सही हो सकते हैं, बिल्कुल, लेकिन सामने वाला गलत ही है, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
जी ठीक है।
चलें ठीक है ठीक है, आपकी बात आ गई है विष्णु प्रभाकर जी।
तो देखिए मैं बता दूँ अ अ, मुफ्ती साहब प्लीज़ मुझे 30 सेकंड और दे दें। Niyoga का आपको कोई एग्ज़ाम्पल नहीं मिलेगा।
देखें अब मैं इस अब
मैं example,
Rarest of the rare case
अब मैं इस गुफ्तगू को यहाँ रोकना चाहता हूँ, रुक जाइए।
मैं, मैं मैं महाभारत से एग्जाम्पल, हजरत मैं महाभारत से एग्जाम्पल कहीं निकाल दूंगा, फिर ये कहेंगे ये नहीं है, तो फिर गलत होगा ना
नहीं नहीं नहीं, एक मिनट। जी।
Sir मैं बता रहा हूँ महाभारत में आपको कुंती और माद्री का एक एग्ज़ाम्पल मिलेगा।
ऐसे।
Rarest of the rare case है ये।
अच्छा अच्छा, वेरी गुड।
इसके अलावा आप एग्ज़ाम्पल और बताएँ।
और एक और, एक और एग्जाम्पल दिखा दूं, एक और एग्जाम्पल दिखा दूं।
दिखाएँ।
ययाति, ययाति और शर्मिष्ठा की शादी किस बुनियाद पर हुई थी?
ठीक है, अच्छा और एग्ज़ाम्पल दें ज़रा।
अच्छा दो लाए, अब देता चला जाऊं, अब इधर वापस आए।
आमिर भाई आमिर भाई
असल में आपको बताता हूं
ना आप
मैं आप
विषय क्या था, एक मिनट, सिर्फ एक जुमला जो मेरा रहता जा रहा है, मेरा रहता जा रहा है एक जुमला।
बात आप समझें।
विष्णु भाई, मैंने आपके तीन, मैंने विश, विष्णु भाई, विष्णु भाई, विष्णु, विष्णु भाई, विष्णु भाई, मेरी बात सुनिएगा।
आपने ये आपने ये क्लेम लगाया कि यहाँ पे डाइवोर्स की जगह Niyoga को प्रेफ़रेंस दी जा रही है।
मैं सिर्फ आपसे एक बात करने लगा हूं, सिर्फ एक बात, वो ये है, मैंने आपके तीनों सजेशंस को अपने माथे पर रख लिया और मैं इस पर कोशिश करूंगा कि मैं इस पर चल सकूं, ठीक है। Thank you Vishnu भाई। अब मेरा पॉइंट सुन लें, जो मेरी एक लाइन रहती जा रही है, वो लाइन ये है, बात हो रही है डिवोर्स की, Niyoga तो कहीं से और से निकल आया है, डिवोर्स पे असल चाहिए था हमें प्रमाण। हाँ, आप Niyoga पर ले गए जी, वापस आ जाए टॉपिक पर।
जी। अच्छा, और और Niyoga पर भी मैं ये लाइन पढ़ना चाहूंगा, गूगल पर सबसे ऊपर लिखा हुआ है India Times dot com, Indian Hindu tradition always had Niyog Paddhati method practiced with social consent since the time of the Vedas and Mahabharata.
मैं
तो ऑलवेज था, यानी अब ये इतना कॉमन था कि हर एक आदमी या दूसरा आदमी यही प्रैक्टिस कर रहा था। ये आपके
नहीं करता था मुफ्ती साहब, इसलिए मैंने कहा 5 एग्ज़ाम्पल आप दे दें।
देखें देखें
महाभारत पूरे महाभारत जैसे
अच्छा विश
ये बात
ग्रंथ में मेरी बात समझिए, महाभारत जैसे ग्रंथ में केवल एक एग्ज़ाम्पल मिलता है, वो rarest of the rare case है क्योंकि पांडु को बीमारी थी, वो उनकी 2 पत्नियाँ थीं, गार्गी
ठीक है? अच्छा, दूसरी दूसरी बात ये है कि ये बात आमिर भाई ने बिल्कुल सही कही है कि हमारी हमारी बात जो है वो तलाक पे शुरू हुई थी और बल्कि मैं अब इस गुफ्तगू को यहीं रोकना भी चाहता हूँ चूँकि मैं ओवर टाइम चल रहा हूँ।
आमिर भाई को जानकारी नहीं है ना। आमिर भाई बिना बुनियाद की बातें करते हैं, वो से वहाँ चले जाते हैं।
हमारा जो कैप है वो ती जी, जी कैसर भाई।
जी, मुफ्ती साहब मैं सर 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 मैं अब मैं इजाज़त चाहूँगा, मैं निकलूँगा। मैं सिर्फ़ एक चीज़ विष्णु साहब से एंड में पूछना चाहता हूँ।
<clears throat>
अ, वो थोड़ी-सी अगेन मैं अपनी जो नॉलेज में गैप है वो मैं चाहता हूँ फिल हो जाए, तो आमिर भाई और विष्णु साहब की बड़ी अच्छी बात हो रही है। तो मैं सिर्फ़ इनसे सिर्फ़ एक चीज़ Niyoga के बारे में कि अ, विष्णु साहब आप जो कहते हैं कि ये रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट एग्ज़ाम्पल मिलता है, तो एक चीज़ जो है ये रिलिजन में अलाउड है।
जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जनरल प्रैक्टिस में नहीं है सर ये।
जी, जी, ठीक है। एक चीज़ रिलिजन में अलाउड है, लेकिन इसकी प्रैक्टिस नहीं मिलती है। तो इसकी वजह ये हो सकती है हाँ, तो इसकी वजह ये हो सकती है कि Niyoga जो है वो कोई गंदी चीज़ है?
नहीं, कहीं नहीं होती सर। देखिए, वैदिक काल में मैं आपने क्वेश्चन पूछा तो मैं उसका आंसर आपको दे दे रहा हूँ और प्लीज़ आमिर भाई हँसना बंद करें आप प्लीज़।
जी, जी।
जब बात हो रही हो टॉपिक पे, अगर आप मस्जिद में जाते हैं इबादत के लिए तो आपके यहाँ है कि आप वुज़ू करके जाते हैं। अगर आप किसी सारी धार्मिक पुस्तकों के ऊपर अगर आप डिबेट कर रहे हैं तो प्लीज़ ये चीज़ें ना किया करें आप। आप एक गंभीर व्यक्तित्व के मालिक हैं, चर्चाओं में गंभीर रहना सीखें सर प्लीज़।
या, यार विष्णु भाई, विष्णु भाई, विष्णु भाई, सात जन्म है, इतना सीरियस होके क्या करना है आपने?
नहीं सर, आपसे बार-बार मैं बार-बार आपसे कहता हूँ कि प्लीज़ आप गंभीरता को समझें। अगर आप अगर आप स्क्रिप्चर के ऊपर बात कर रहे हैं, अगर मैं मस्जिद में जाऊँगा तो मेरी एक मर्यादा है कि मैं वुज़ू करके जाऊँ और मैं ये मान के जाऊँ कि इबादत गाह में जा रहा हूँ।
यार यार इतना कुछ, ओहो विष्णु भाई क्या हो गया भाई, क्या हो गया यार?
अगर आप बात कर रहे हैं तो जस्ट मैं कई बार आपसे बात कर चुका हूँ, कई बार मैं आपको बार-बार रि रिक्वेस्ट कर चुका, समझा चुका।
अच्छा वि विष्णु भाई मैं अच्छ
सर आप प्लीज़ गंभीर रहा करें।
अच्छा ठीक है, मैं नहीं वो नहीं करेंगे वो
अगर गंभीर चर्चा करना चाहते हैं तो गंभीरता से बात किया करें।
अच्छा भाई, अच्छा भाई, मा- क्षमा जा चाहता
नहीं, नहीं, ठीक है।
आप बार-बार आप
बस बस आप सवाल आप
हूँ भाई।
में लपेट के चले जाते हैं लपेट के चले जाते हैं।
सवाल का जवाब दे दीजिएगा।
देखिए इन्होंने मुझे डिस्टर्ब कर दिया। अ, कैसर भाई ज़रा क्वेश्चन फिर आप फिर आप फँस गए।
मैं सवाल दोहरा देता हूँ कि एक चीज़ जो आपके रिलिजन में अलाउड है, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस नहीं की जाती, बहुत ही रेयर एग्ज़ाम्पल्स हैं आपके नज़दीक, तो क्या उसकी वजह एक ये हो सकती है कि Niyoga एक्चुअली एक गंदी चीज़ है?
अ, देखिए अ, आपने चूँकि बड़े डिसेंट तरीके से क्वेश्चन पूछा है तो मैं इसका आंसर आपको देने लगा हूँ।
शुक्रिया आपका।
और जी, ये Niyoga एक स्पेशल कंडीशन थी उस उस अवस्था में, जैसे किसी की शादी हो जाए, उसका हस्बैंड मर जाए, ना रहे और उसका उसका जो खानदान है वो खत्म होने के ऊपर आ जाए, बात समझे कि वो खानदान खत्म ही हो जाना है, उसके बाद बचना ही नहीं है।
ठीक है, सही। हुँ। ठीक है।
तो उस अवस्था में उस पति के छोटे भाई के द्वारा या किसी और व्यक्ति के द्वारा जो ब्लड रिलेशनशिप में बिल्कुल निकटस्थ आता हो।
जी, जी।
उससे एक बार जो है संसर्ग की अनुमति दी जाती थी, उसमें भी पर्पस ये पर्पज़ था कि उससे एक संतान उत्पन्न हो जाए।
हुँ, ठीक है।
और ये 2 बार ऐसा हुआ है। अ, एक एग्ज़ाम्पल मैं अ, महाभारत से ही 2 एग्ज़ाम्पल अ, मैं आपको देता हूँ।
हुँ।
एक तो अ, उम, कुंती और माद्री जो है पांडवों अ, इनकी 2 पत्नियाँ थीं पांडवों की।
और पांडु को रोग था।
विष्णु साहब मुझे इजाज़त है मैं थोड़ा इंटरवीन कर लूँ अब मुफ्ती साहब की तीन घंटे की स्ट्रीम होती है टाइम ऊपर हो गया है।
नहीं सर, मैं दोनों उदाहरण दे लूँ फिर आप बोलिएगा। मैं दोनों एग्ज़ाम्पल दे लूँ आपको। एक उदाहरण ये मिलता है
मैं मैं आपकी बात समझ गया ना कि इस स्पेशल सर्कमस्टांसेस हैं कि अगर किसी की नस्ल ख़त्म हो रही है तो वो औरत जो है किसी मर्द की अगर वो मर्द मिसाल के तौर पे अगर वो प्रोड्यूस नहीं कर सकता वो इम्पोटेंट है तो उस मर्द के छोटे भाई से उसकी बीवी सेक्सुअल इंटरकोर्स कर सकती है बच्चे आगे पैदा करने के लिए। We understand that part. एक चीज़ हमें ये समझ आ गई।
जी।
लेकिन एक चीज़ होती है स्पेशल सर्कमस्टांसेस तो मतलब ये तो किसी के साथ भी हो सकता है ना, कई ख़ानदानों में ऐसा हो जाता है कि जो पति होता है वो इम्पोटेंट होता है, तो ये चीज़ अवेलेबल तो सनातन में आज भी है, लेकिन अवेलेबल होने के साथ साथ अगर ये प्रैक्टिस नहीं की जाती तो उसकी एक एक्सप्लेनेशन क्या ये हो सकती है कि ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है, एक्चुअली ये गंदी चीज़ है?
हम्म। वैलिड वैलिड।
नहीं उ देखिए, अच्छी चीज़ अ, कहावत है ना कि आपत एक हमारे यहाँ एक श्लोक आता है कि आपत्ति काले मर्यादा नास्ति।
हम्म।
इसका मतलब ये होता है कि जब विपत्ति का समय आता है तो मर्यादा को आदमी ताक पे रख देता है, चाहे थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता है। मान लीजिए कि आप प्यास से मरे जा रहे हैं और एक टॉयलेट अ, टॉयलेट रूम में पानी अगर आपको मिलता है, अगर आप उस पानी को पी लेते हैं जो पीने लायक नहीं है या जनरल कंडीशन में आप नहीं पीते, लेकिन चूँकि प्राण रक्षा के लिए कोई भी पानी आपको मिला और आपने उसको पी लिया, तो वो जनरल नहीं है, वो स्पेशल कंडीशन थी, पानी पीना आपकी मजबूरी थी, आपने पानी पी लिया।
हम्म। जी। सही।
इसका मतलब वो नहीं कि वो अ, सारे लोगों के ऊपर वो चीज़ एप्लीकेबल है और वो या वो जनरल प्रैक्टिसिंग में है।
हम्म।
Niyoga एक special condition थी और उसी महाभारत में जो दूसरा उदाहरण आपके बीच में मुझे टोल दिया, सत्यवती जो थी
चलें sir, I I rest I rest my case sir, Mufti साहब आ गए हैं।
चलें तो ऐसा है ऐसा है अब इस मौजू पर Niyoga पर या तलाक पर आपसे अगले सेशन में फिर बात होगी चूंकि हम
सत्यवती ना सर, Niyoga और तलाक दोनों चीज़ें हमारे जनरल प्रैक्टिस में नहीं है सर। और अभी आप देखेंगे कि 99% हिंदुओं में ना तलाक होता है, ना Niyoga होता है।
जी। चलें ठीक है ठीक है ठीक है वो आपने रिफॉर्म कर दिया ना आप ये कहिए आपने रिफॉर्म कर दिया उसको मान लीजिए।
चलिए, मुफ्ती साहब रिफॉर्म नहीं, नहीं, बिल्कुल मानूँगा, क्यों नहीं मानूँगा?
आप ये भी नहीं मानते।
रिफॉर्म्स तो होनी चाहिए ना।
हाँ तो ठीक है अब ये रिफॉर्म आपने कर दिया इस मौजू पर कि हिंदुइज्म में रिफॉर्म हुआ है इस मौजू पर हम आगे बात करेंगे चूंकि मुझे सिर्फ एक कॉलर लेना है जो शुरू से इंतजार कर रहा है और it is not good कि हम उसके बगैर उसको लिए बगैर स्ट्रीम एंड कर दें।
इंसानियत को
हम ऑलरेडी 15 मिनट्स ऊपर चल रहे हैं अपने टाइम से तो मैं लास्ट कॉलर लूंगा आपसे मैं अगली मरतबा बात करूं।
सर मैं इजाज़त ले सकता हूँ?
ठीक है
अ
सर मैं
कैसर भाई जरूर।
मुफ्ती साहब आपका मुफ्ती साहब आपका, कैसर भाई आपका और आमिर भाई आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों
बहुत बहुत शुक्रिया आमिर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, विष्णु सर बहुत शुक्रिया आपका भी।
बहुत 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 धन्यवाद।
का। और अगर मेरी कोई बात नागवार गुज़री हो आमिर भाई, मैं आपसे बिल्कुल माफ़ी चाहता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, मुझे मेरी तरफ से भी नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल
उम्मीद है आप मेरी बातों का बुरा नहीं मानेंगे।
चलें ठीक।
भी बिल्कुल भी नहीं। विष्णु भाई आपसे मोहब्बत है और मुझे भी क्षमा कीजिएगा अगर कोई बात बुरी लगी हो, बिल्कुल क्षमा कीजिएगा।
नहीं।
मैंने सिर्फ एक बात रखनी थी। अ, हजरत, किसी की जो लिनेज है वो खतरे में हो या कोई नापुंसक हो तो एक औलाद से या दो औलाद से मामला चल सकता है, चलो एक औलाद भी काफी है।
जी।
ये फुटबॉल टीम बनाना ऋग्वेद से किस तरीके से निकला कि स्वामी दयानंद सरस्वती ऋग्वेद के मंत्र से कहते हैं कि 11 मर्तबा Niyoga हो सकता है और संस्कृत में लिखा है दशम सपुत्रम, दशम सपुत्रम, 10 बे-, मेल बच्चे आपने निकालने हैं।
जी। देखें देखें आमिर भाई, कैसर भाई ने जो सवाल किया था कि Niyoga एक बुरी चीज है या नहीं, हकीकत यह है कि Niyoga बुरी चीज है, लेकिन चूंकि ये स्क्रिप्चर्स में मौजूद है तो हमारे जो हिंदू भाई हैं वो उसका खुलकर एतराफ नहीं करते।
जी। हम्म। हम्म।
वो ये कह, वो मुस्तरद करे ना भाई, जब आप रिफॉर्म करते आ रहे हो, अभी उन्होंने कहा कि नहीं रिफॉर्म तो होना ही चाहिए, तो फिर आप ये कहें कि नहीं Niyoga एक गलत चीज हमारी रिलीजियस स्क्रिप्चर्स में आ गई, हमने रिफॉर्म करके इसको खत्म कर दिया, बात खत्म, हम आपसे सवाल ही नहीं करेंगे Niyoga के बारे में।
हम्म, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप कहिए कि नहीं स्क्रिप्चर्स में गलत लिखा हुआ है, हमने रिफॉर्म किया है।
हम्म।
जिस तरीके से आपने रिफॉर्म किया है सेपरेशन को और आप Hindu Marriage Act लेकर आए, चूंकि आपके यहाँ तलाक की का यानी कोई सूरत हाल नहीं थी, उसकी कोई सोल्यूशन नहीं था, तो आप इसी तरीके से इसको भी कीजिए।
हाँ।
Sati आपके यहाँ स्क्रिप्चर में आप उसको डिसोन करते हैं।
हम्म, बिल्कुल। और ये इनके तीन एतराजात हैं बड़े जो ये Niyoga के ऊपर बेसिकली तकिया करते हैं।
हम्म।
मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा इसको अलग क्लिप में डालूं, जिसमें इन्होंने ये भी कहा कि जी वो पति मर गया, विधवा का कहते हैं और संतान उत्पत्ति के लिए, बिल्कुल ये झूठ है। साफ तौर पर लिखा हुआ है कि जीवित पति, वेदों के मंत्र कोट करके स्वामी दयानंद ने वाक्य लिखा है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और, और जो अल्फाज हैं हजरत, इतने इतने वो डिस्कस्टिंग अल्फाज हैं। पता है वेद के वो भाष्य में लिखते हैं कि पति अपनी स्त्री को कहता है कि मुझसे अब संतान उत्पत्ति की आशा मत कर और मुझको छोड़कर किसी दूसरे नियुक्त पति से संतान उत्पत्ति कर। ये वेदों का भाष्य लिखा हुआ है। ये खुद पति कह रहा है कि दूसरे मर्द के पास जा।
जी हाँ, जी हाँ। जी।
जी।